ऑस्ट्रेलिया और राजस्थान के तेज गेंदबाज एंड्रयू टाय ने भारत में कोरोना मामलों के बढ़ने के कारण अपने देश में प्रवेश निषेध होने की आशंका से आईपीएल बीच में ही छोड़ दिया है और दावा किया है कि ऑस्ट्रेलिया के कई क्रिकेटर ये फैसला ले सकते हैं। टाय ने कहा कि उनके गृहनगर पर्थ में भारत से जाने वालों के पृथकवास के मामले बढ़ते जा रहे हैं, जिस कारण से उनको ये फैसला लेना पड़ा। टाय ने रॉयल्स के लिए अभी तक एक भी मैच नहीं खेला है और उन्हें एक करोड़ रुपए में खरीदा गया था। टाय ने सोमवार को दोहा से सेन रेडियो से कहा, इसके कई कारण हैं, लेकिन मुख्य कारण यह है कि पर्थ में भारत से लौटने वाले लोगों के होटलों में क्वारंटीन के मामले बढ़ गए हैं। पर्थ सरकार पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया में प्रवेश करने वालों की संख्या में कटौती करने की कोशिश में है। उन्होंने कहा कि बबल में रहने की थकान भी एक कारण है। साथ ही वो बोले कि मैंने सोचा कि देश में प्रवेश नहीं मिले उससे पहले ही मैं घर पहुंच जाऊं। बबल में लंबा समय बिताना काफ़ी ज़्यादा थकाऊ होता है। अगस्त से अब तक मैं सिर्फ 11 दिन बबल से बाहर रहा हूँ और अब मैं घर जाना चाहता हूँ। ब्रिटेन और न्यूजीलैंड समेत कई देशों ने भारत से यात्रा पर प्रतिबंध लगा दिया है। ऑस्ट्रेलिया ने भी उड़ानों में 30% कटौती कर दी है और आगे प्रतिबंध की आशंका है, चूंकि भारत में पिछले कुछ दिनों से 3 लाख मामले रोज के मिल रहे हैं। आईपीएल में ऑस्ट्रेलिया के David Warner, Steve Smith, Pat Cummins भी खेल रहे हैं। टाय ने कहा कि कई खिलाड़ी भारत लौटने भारत से वापस लौटने की सोच रहे हैं। उन्होंने कहा कि चिंता तो है, मेरे लौटने की बात पता चलते ही कईयों ने संपर्क किया। उन्होंने पूछा कि मैं किस रास्ते से जा रहा हूँ। भारत में रोज़ 3 लाख से ज़्यादा मामले मिल रहे हैं, सामने आ रहे हैं और ये वो मामले हैं जो आधिकारिक हैं, शायद आंकड़ा इससे भी ज़्यादा हो। टाय ने आगे कहा कि आईपीएल और बीसीसीआई ने हमें सुरक्षित रखा है, लेकिन कोरोना से जूझ रहे लोगों को देखकर बुरा लगता है और हम क्रिकेट खेल रहे हैं। इससे पहले रॉयल्स के लियाम लिविंगस्टोन भी यात्रा प्रतिबंध लागू होने से पहले ही ब्रिटेन लौट गए थे। क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया और ऑस्ट्रेलिया क्रिकेट संघ ने संयुक्त बयान में कहा कि वे आईपीएल में शामिल अपने क्रिकेटर, कोचों और कमेंटेटरों के संपर्क में हैं और हालात पर लगातार नजर रखे हुए हैं। आईपीएल के बीच में इस तरह की खबरें जो सामने आ रही हैं वो वाकई में आईपीएल खेलने वालों के लिए मनोबल तोड़ने वाली बात है, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया के 3 क्रिकेटरों के साथ साथ रविचंद्रन अश्विन ने भी आईपीएल को बाय बाय कह दिया है इस सीज़न के लिए और उन्होंने भी यही कहा है कि अब वो अपने परिवार को समय देना चाहते हैं। और कई लोग इस बात की आलोचना भी कर रहे हैं कि जब देश इस तरह की स्थिति से गुजर रहा है, ऐसे में आखिर आईपीएल सरीके तमाशे को कैसे कंटिन्यू करा जा सकता है। पाकिस्तान से भी कई लोग इस बारे में कह रहे हैं कि भाई आपको इसे कंटिन्यू नहीं करना चाहिए। उनकी बात तो खैर कई कारणों के सामने आ रही है, क्योंकि पीएसएल भी इसी कारण से बंद हो गया था और पाकिस्तान की पुरानी आदत रही है कि वो भारत को हमेशा नीचे की तरफ धकेलने की ही कोशिश करता है। लेकिन चिंता की बात तो यह है, और ये बात सही भी है, कि इस समय देश जिस परिस्थिति में है उस परिस्थिति में क्या आईपीएल का कंटिन्यू होना सही है या गलत, इसका जवाब आप मुझे कमेंट्स में दीजिए। मेरे स्टूडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।